हलो फ्रेंड्स, मैं शुष्मा सिंग, आज बराऊंगी मैदे के जवे मैदे के जवे बनाने के लिए सबसे पहले हम मैदे का आटा गोतेंगे आटा गोतने के लिए हमें जितना मैदा चाहिए एक ऎरे लेकर के मैं उसको थोड़ा पानी डाल करके पूरी के आटे की तरह इसको गूत रही हूँ ये बहुत सकत भी नहीं चाहिए हमें और बहुत मुलैम भी नहीं चाहिए ये देखिए मैंने इस तरह से इस आटे की डो बना ली है अब मैं इसमें से थोड़ा सा आटा इस तरह से ले करके और हातों से इस तरह से यहां हतेरी के बीच में रखकर इसकी इस तरह से पतले पतली एक फलीसी बनाऊंगी अब हम इसको इस तरह से हाथ में ले करके और इस थारी में इस तरह से इसको गुमाते वे अपने मूलियों से छोटे छोटे जवे बनाएंगे यह जवे खाने में बड़े अच्छे लगते हैं और अपने हाथ के तूटे वे जवे तो और भी जादे अच्छे लगेंगे मैं इनको दो-तिन दिन दूप में सुखा कर फिर इनको ड्राई रोस्ट करके स्टोर कर दूँगी और जब मुझे इनसे खीर बनानी होगी तब मैं इनको दूद में पका कर खीर बनाऊंगी और यदि मुझे नमक के बनाने होंगे तो मैं नमक के जवे बनाऊंगी अगर आपको यह वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज लाइक कीजिए नए हो तो सब्सक्राइब कीजिए थैंक यू